दोस्तों सिंबा हो चुके हैं बिग बॉस के घर से बेगर सिंबा को बाहर की ओडियंस कह रही थी केस को निकालो क्योंकि इसका बिग बॉस के घर में कोई भी आफ़र्ट नहीं है ये बिना वजे का विआईपी रूम में चला गया जबकि ये लायक था ही नहीं दूसरी तरफ सिंबा के फैंस जो उनको हर बार बचा रहे थे मगर अब सिंबा ने बाहर आकर बिग बॉस के लिए एक बड़ा खुलासा कर दिया है और वो खुलासा क्या है चलिए आप से शेयर करते हैं चैनल पर नए है जल्दी से सब्सक्राइब कर दिजिए दोस्तों सिंबा नाकपाल बिग बॉस के घर से बले ही बाहर आ गए हो मगर हर कोई जो भी कंटैसेंट बाहर आता है वो कुछ नो कुछ एक ऐसी बात जरूर कहता है जो सोशल मेडिया पर हद से जदा वाइरल होया थी है और सिंबा ने वही सब किया जो औरो ने भी किया मगर सिंबा ने इस बार काफी ज़्यादा डिफरेंट किया सिंबा का कहना है कि मुझे पता है कि बिग बॉस के घर से मुझे क्यों निकाला गया मैं जानता हूँ कि मेरे निकलने की सबसे बड़ी वज़ा क्या है मेरे फैंस मुझे जिनके ओपर गर्वे वो मुझे अभी तक बचाते हुए आए हैं और मुझे आगे भी बचाते हैं मगर मुझे जानकर इस शो से बाहर लेकर जाए गया और उसमें सबसे बड़ा रीजन ये था कि वाइल्ड कार्ट एंट्री क्योंकि इन लोगों को वाइल्ड कार्ट एंट्रीज करनी थी वाइल्ड कार्ट लोगों को रखना था जिसके चलते इनको मैं खुटक रहा था मैं इनके एकॉर्डिंगली में शो में रहने लायक नहीं था चाहे भले ही मेरा एफ़ट हो या ना हो मगर फिर भी मुझे गलत तरीके से बिक बॉस के घर से निकाल कर बाहर फेका गया तास्क जो हुआ था उसके दुरान में मेरे साथ में बहुत गलत वेहार हुआ बहुत गलत तरीके से इन लोगों ने मेरे साथ में टास्क खेला इन लोगों की strategy पहले से ही रही थी कि सिंबा को बाहर निकालना है और ये कामियाब भी हो गए तो सिंबा का आरोब दरसल है किस पे सिंबा का आरोब एक तरफ makers पे जा रहा है तो दूसरी तरफ घर में जितने भी सारे contestant है जो already task खेल रहे थे उन्होंने support किया इसलिए सिंबा का आरोब contestant के उपर ज्यादा है मेकर्स के उपर का में क्योंके wild card entry डालनी ज़रूरी थी इसलिए इनको में कुटक रहा था बलकि मैं मानता हूँ कि मुझसे down level पर घर में और भी सदस्से थे अब वो कौन सदस्से थे उसका नाम सिंबा ने नहीं लिया क्या आप सिंबा किस बात से सहमत है सिंबा घलत तरह से बाहर निकाले गए है या फिर सिंबा शो में रहना डेजरूफ करते थे वो नीचे हमें कॉमेंट में लिखके जल्दी से बताईएगा